हेलो बच्चों, हमारे YouTube चैनल ARASTU EDUCATION में आपका फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम कक्षा सातवीं की atgred abhyaspustikaa 2023-24 से सामाजिक विज्ञान विषय के इतिहास खंड से अध्याय 3 दिल्ली बारहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के प्रश्नोत्तर हल करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको पिछले सारे वीडियो और आने वाले सभी वीडियो आसानी से उपलब्ध हो सके। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करेंगे। प्रश्न क्रमांक 1 है, किसके शासनकाल में मुक्ति राज्य द्वारा निर्धारित कर वसूलते और तय संख्या के अनुसार सैनिक रखते थे? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न क्रमांक 2, किस इतिहासकार ने कहा है कि इल्तुतमिश की बेटी रजिया अपने सभी भाइयों से अधिक योग्य और सक्षम थी? इसका सही उत्तर है ऑप्शन दा मिन्हाज ए सिराज। प्रश्न क्रमांक 3, भारत आने वाले यात्री इब्न बतूता का संबंध। प्रश्न क्रमांक 3, भारत आने वाले यात्री इब्न बतूता का संबंध किस देश से था? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा अफ्रीका। प्रश्न क्रमांक 4, दिल्ली के सुल्तानों के बारे में हमें जानकारी किन साधनों से प्राप्त होती है? इसका उत्तर लिखिए। अभिलेखों, सिक्कों और स्थापत्य भवन निर्माण कला से हमें दिल्ली के सुल्तानों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। प्रश्न क्रमांक 5, रजिया के योग्य होते हुए भी उसे सुल्तान के पद से क्यों हटाया गया? इसका उत्तर लिखिए। रजिया योग्य होने के साथ-साथ वह एक महिला थी। दरबारियों को यह को यह पसंद नहीं था कि वह एक महिला को शासक माने, इसलिए योग्य होते हुए भी उसे हटा दिया गया। आगे बढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक 6, मोहम्मद तुगलक द्वारा उच्च प्रशासनिक पदों पर की गई नियुक्तियों की बर्नी द्वारा क्यों आलोचना की गई? इसका उत्तर लिखिए। मोहम्मद तुगलक ने एक शराब बेचने वाले, एक नाई और बावर्ची मालियों को ऊंचे प्रशासनिक पदों पर बैठाया था, इसलिए बर्नी द्वारा आलोचना की गई।
प्रश्न क्रमांक सात, दिल्ली के सुल्तानों द्वारा गुलामों को क्यों खरीदा जाता था? इसका उत्तर लिखिए। दिल्ली के सुल्तानों द्वारा गुलामों को सैनिक सेवा के लिए खरीदा जाता था। प्रश्न क्रमांक आठ, इस काल में इक्तदार या मुक्ति का क्या कार्य होता था? इसका उत्तर लिखिए। इक्तदार या मुक्ति का कार्य सैनिक अभियानों का नेतृत्व करना और इक्ता में कानून और व्यवस्था बनाए रखना। प्रश्न क्रमांक नौ है, अलाउद्दीन खिलजी की राजस्व व्यवस्था की विशेषताएं लिखिए। इसका उत्तर लिखिए। अलाउद्दीन खिलजी की राजस्व व्यवस्था की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला, भू राजस्व के निर्धारण और वसूली के कार्य को राज्य के नियंत्रण में लाया गया। दूसरा, स्थानीय सामंतों से कर लगाने का अधिकार छीना गया और उन पर भी कर लगाया गया। तीसरा, कृषि पर, मवेशियों पर, घरों पर कर लगाया गया। आगे देखेंगे प्रश्न क्रमांक दस, मंगोल विजय हेतु अलाउद्दीन खिलजी व मुहम्मद तुगलक द्वारा किन बातों पर बल दिया गया? इसका उत्तर लिखिए। मंगोल विजय हेतु अलाउद्दीन खिलजी द्वारा विशाल स्थायी सेना रखी गई एवं मुहम्मद तुगलक ने भी एक स्थायी बड़ी सेना रखी और उसे संसाधनों से भर दिया। प्रश्न क्रमांक ग्यारह है, शेरशाह सूरी के राज्य विस्तार के बारे में लिखिए। इसका उत्तर लिखिए। शेरशाह सूरी के समय उसके साम्राज्य की सीमाएं पश्चिम में कन्नौज से लेकर पूर्व में असम की पहाड़ियों एवं चटगांव तथा उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में बंगाल की खाड़ी तक फैली हुई थी। ये शेरशाह सूरी का राज्य विस्तार था। प्रश्न क्रमांक बारह है, अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में विशाल सेना क्यों रखनी पड़ती थी? इसका उत्तर लिखिए। अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के शासनकालों के आरंभ में दिल्ली पर मंगोलों के आक्रमण बढ़ गए थे। इससे मजबूर होकर दोनों ही सुल्तानों को एक विशाल सेना रखनी पड़ती थी।
या रखनी पड़ी। तो बच्चों, आपका यहाँ पर यह अध्याय कंप्लीट होता है। आपको वीडियो कैसा लगा? यदि पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको आने वाले सभी वीडियो आसानी से मिल सकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.